Hello friends, welcome back in my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो के अंदर आपको ऐप डाउनलोडर वेबसाइट बनाना सिखाने वाला हूं। तो चलिए सबसे पहले आप स्क्रीन पे डेमो वेबसाइट देख सकते हो। तो कुछ इस तरह का वेबसाइट है। सबसे पहले यहाँ पे लोगो आता है, कुछ कैटेगरी वगैरह आता है, ठीक है, जो भी आप ऐड कर सकते हो। और यहाँ पे सर्च बार आता है और यहाँ पे पॉपुलर ऐप का ऑप्शन आ जाता है, latest free app, feature app, recently update app. यहाँ पे आप अपना बैनर वगैरह ऐड वगैरह भी लगा सकते हो, ठीक है। टॉपिक वगैरह इसके अंदर आर्टिकल वगैरह भी आप ऐड कर सकते हो अपने वेबसाइट के अंदर, ठीक है। अलग अलग कैटेगरी डाल सकते हो और आप अपने वेबसाइट के अंदर अलग अलग प्लेटफॉर्म का भी सॉफ्टवेयर डाल सकते हो, चाहे वो एंड्रॉयड हो, चाहे वो मैक हो, विंडोज हो, ठीक है, लिनक्स हो, आईफोन हो, सबका सॉफ्टवेयर इसके अंदर अपलोड आप कर सकते हो। तो इस तरह का आपका वेबसाइट का लुक आता है, देख सकते हो। Popular app last twenty four hour games भी अपलोड कर सकते हो, सिक्योरिटी से रिलेटेड जो ऐड कर सकते हो, अलग अलग सेक्शन अपने हिसाब से आप बना सकते हो, ठीक है। इस वेबसाइट के अंदर कोई भी यूजर चाहे तो अपना एप्लीकेशन को भी सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं नीचे सबमिट your app का ऑप्शन दिया है और नीचे आपका सोशल मीडिया का लिंक आ जाएगा और पेजेस जो आप बनाओगे वो आ जाएगा। यहाँ पे कैटेगरी, यहाँ पे प्लेटफॉर्म, ये सब शो करता है। तो गाइस चलिए यहाँ पे कोई भी मैं एप्लीकेशन में क्लिक करते हैं, जैसे कि व्हाट्सएप मैसेंजर पे हम क्लिक करेंगे, उसका इस एप्लीकेशन का सारी डिटेल ओपन हो जाएगा, जैसे कि इसका नाम क्या है, कौन सा अपलोड किया, रिव्यू कितना है, कब अपडेट हुआ था। यहाँ पे देख सकते हो शेयर करने का ऑप्शन है, स्क्रीनशॉट भी आ जाएगा, देख सकते हैं इस एप्लीकेशन का। नीचे इसका आपका डिटेल आ जाएगा, अपडेट कब हुआ है, डेवलपर पूरा डाउनलोड कितना हुआ, रिपोर्ट भी कर सकता है, विजिट पेज का भी ऑप्शन है और इसका डिस्क्रिप्शन वगैरह भी रहेगा, ठीक है। यहाँ पे लाइक डिसलाइक सब कुछ यहाँ पे दिखाएगा, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ विजिट पेज है, यहाँ पे डाउनलोड का भी लिंक लगा सकते हो, प्ले स्टोर का भी लिंक डाल सकते हो, ठीक है। आपके वेबसाइट के थ्रू डाउनलोड कर सकता है। मोड ए पी के भी आप चाहो तो इसके अंदर अपने वेबसाइट के अंदर ऐड कर सकते हो। और इस तरह का वेबसाइट पे आप देख सकते हो बहुत ही मिलियनों में ट्रैफिक आता है। तो इस तरह का एप्लीकेशन का डाउनलोड वेबसाइट बना करके आप पैसा कमा सकते हो। इसके अंदर गूगल एडसेंस या तो कोई भी एड नेटवर्क लगा सकते हो, एफिलिएट कर सकते हो, उसके थ्रू आप अर्निंग कर सकते हो अपने वेबसाइट से। तो ये हो गया आपका वेबसाइट। इसका कुछ इस तरह का आपको पावरफुल एडमिन पैनल मिलता है, जहाँ से आप पूरा कंट्रोल करते हो अपने वेबसाइट को। यहाँ पे ऐप क्रिएट ऐप का ऑप्शन मिल जाता है, category, platform, page, slider, topics, news, content manager, ad setting, comment, submission, report, account setting, clear cache, documentation, app portal, ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है एडमिन पैनल के अंदर। तो एडमिन को पूरा एक्सेस है कि इस वेबसाइट पे जो भी चीज़ डालना है वो डाल सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह का वेबसाइट अगर आप बनवाना चाहते हो, ऐप डाउनलोडर वेबसाइट कंप्लीट, तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में हमारा मिल जाएगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं, अगर आप खुद से बनाना चाहते हैं तो आपके पास क्या क्या होना चाहिए, कैसे बना सकते हो। तो फिर इस तरह का वेबसाइट बनाने के लिए आपका डोमेन होस्टिंग होना चाहिए सबसे पहले, उसके बाद आपके पास ये कोड होना चाहिए जिस पर ये बना हुआ है, ठीक है। तो मेरे पास तीनों है, आप डोमेन होस्टिंग बाई कर लेना। होस्टिंग के अंदर आप सी पी एल मैंने लॉगिन कर रखा है। सी पी एल लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे फाइल मैनेजर पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद जो भी आपका डोमेन है, सब डोमेन है, उसके अंदर आपको इस कोड को अपलोड करना है, ठीक है गाइज। तो जैसे ही आप कोड डाउनलोड करते हो आपको जिप फाइल मिलता है। जिप फाइल के अंदर आपको इतने सारे फाइल मिलेंगे, app portal, change log, database S Q L, documentation, update, ये सारे फाइल मिलने वाले। तो आपको ये जिप फाइल इसको अपलोड कर देना है सिंपली आपको अपने होस्टिंग पे। तो मैंने अपलोड कर दिया होस्टिंग पे। अपलोड करने के बाद राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट फाइल हम यहाँ पे करने वाले हैं सिंपली, ठीक है। तो गाइज इस तरह से आप भी इंस्टॉल करना, जिस तरह से हम इंस्टॉल कर रहे हैं सेम स्टेप को आप फॉलो कर लेना। क्लोज कर देते हैं। ये फोल्डर बन चुका है, फोल्डर पे हम डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे हम मूव करेंगे, ठीक है। और इसको बैक करेंगे, जो भी हमारा डोमेन है उसके अंदर मूव कर देंगे। आप ऑन लेवल पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद ये वाला, उसके बाद एक फोल्डर मिलेगा लैब, इस पर क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करेंगे, ठीक है। तो उसके अंदर आपको एक फाइल मिलेगा डॉट ई एन बी, इसको एडिट करना। अगर आपका dot E N V show नहीं करता है तो आपको अपने होस्टिंग में क्या करना है, एक सेटिंग करना पड़ता है। सी फाइल के अंदर सेटिंग का ऑप्शन दिखा है, शो हिडन फाइल जो इसको इनेबल करके आपको सेव पे क्लिक कर देना, उसके बाद शो करेगा, ठीक है। तो ये काम पहले ही कर लेना, अनजिप करने से पहले ही, ठीक है। तो इसको हम एडिट करेंगे, चलिए एडिट पे हम क्लिक कर देते हैं। और यहाँ पे डाटाबेस का हम डिटेल्स फिल करने वाले हैं। तो डाटाबेस का देख सकते हैं पासवर्ड, यूजर नेम, पासवर्ड सब पूरा डालना है हमें। और यहाँ पे अपना डोमेन नेम आप रिप्लेस कर देना, ठीक है। तो चलिए डाटाबेस हम बना लेते हैं। यहाँ पे हम जाएंगे डाटाबेस सेक्शन के अंदर, my S Q L drive पे हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पे हम एक डाटाबेस बना लेंगे। डाटाबेस का नाम हम रख देते हैं डेमो ऐप, ठीक है। और आप कुछ भी नाम रख दो, आपके हिसाब से जो भी कंफर्टेबल है वो नाम आप रख सकते हो। डाटाबेस का कुछ भी रख सकते हो, डजेंट मैटर। सेम नेम हम यूजर नेम में भी दे देंगे, पासवर्ड यहाँ से जनरेट कर लेंगे, ठीक है। पासवर्ड कॉपी करते हैं, दोनों बॉक्स के अंदर हम पासवर्ड सेम फिल कर देंगे। एंड यहाँ पे हम क्रिएट यूजर पे हम क्लिक करने वाले हैं और यहाँ पे जितने भी बॉक्स है एल परमिशन यहाँ पे हम देंगे। नेक्स्ट स्टेप पे हम क्लिक कर देंगे यहाँ पे। तो हमारा डाटाबेस सक्सेसफुली बन चुका है। Step seven, step four complete हो चुका है। उसके बाद डॉट ई एन वी के अंदर आकर के हम डिटेल फिल करने वाले हैं। तो सबसे पहले कंट्रोल भी करेंगे, जो कि हमने डाटाबेस का पासवर्ड कॉपी कर रखा है उसको पेस्ट कर देंगे यहाँ पे डाटाबेस सेक्शन के अंदर, ठीक है। उसी तरह से डाटाबेस यूजर नेम हम कॉपी करेंगे इसको, ठीक है। इस तरह से दोनों हमारा सेम है तो दोनों जगह हम डाल देंगे, ठीक है। इस तरह से अगर आपका अलग अलग है डाटाबेस नेम वगैरह वो आपको डाल देना है, ओके। और यहाँ पे आपको डोमेन नेम भी डालना होगा, तो डोमेन नेम यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं, जो कि हम सब डोमेन में इंस्टॉल कर रहे हैं। तो सब डोमेन का यू आर एल हम यहाँ पे डाल देते हैं इस तरह से, ठीक है। H T T P S लगा देते हैं और यहाँ पे सेव चेंजेस पे हम क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से आपको भी करना है। उसके बाद इसको आप क्लोज कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, S Q L file upload करना है आपको अपने डाटाबेस के अंदर। तो हमारा ये डाटाबेस है, इसको कॉपी करेंगे और जाएंगे डाटाबेस के अंदर। तो यहाँ पे सेलेक्ट सर्च करेंगे P H P my admin, ठीक है। P H P my admin के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे हम डाटाबेस सेलेक्ट कर लेते हैं, जो हमने डाटाबेस अभी बनाया था, फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ चुका है हमारा, देख सकते हो डेमो ऐप से हमने डाटाबेस बनाया था। इस पर हम क्लिक करेंगे, सेलेक्ट करेंगे इसको, ठीक है। उसके बाद यहाँ से इंपोर्ट हम करेंगे, इंपोर्ट पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे।
और यहाँ से चूज फाइल करेंगे। तो यहाँ पे जो डाटाबेस मिलता है डाटाबेस एस क्यू एल, इसको अपलोड करना है, सेलेक्ट करना है, ओपन करना है और इस तरह से इंपोर्ट पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपका यहाँ पे एसक्यूएल फाइल अपलोड हो जाएगा आपके सर्वर के अंदर, ठीक है। ये अपलोड होता है होने दे, तब तक आपको एक और चीज़ बता देते हैं, इसका आपको पीएचपी वर्जन नेम आपको रखना है एट पॉइंट टू, उसी पे काम करेगा, ठीक है। तो पीएचपी वर्जन आप चेंज कर सकते हैं यहाँ से, जैसे कि पीएचपी हम सर्च करेंगे, पीएचपी यहाँ पे आपको देख सकते हो, पीएचपी मैनेजर है, यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। सेलेक्ट पीएचपी वर्जन यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हो, एट पॉइंट जीरो रखना पीएचपी वर्जन, ठीक है। तो यहाँ पे अपलोड हो चुका है, देख सकते हैं हमारा एसक्यूएल फाइल। चलिए इसको हम क्लोज, तो हमारा एसक्यूएल फाइल यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है, अपलोड हो चुका है, इसको हम क्लोज कर देंगे। तो गाइस हमारा प्रोसेस कंप्लीट है। चलिए उसके बाद हम अपना डोमेन ओपन करते हैं ब्राउजर के अंदर। तो गाइस देख सकते हो हमारे डोमेन नेम के ऊपर हमारा ये वाला ऐप का वेबसाइट लाइव हो चुका है, डेमो कंटेंट वगैरह भी इसके अंदर आ चुका है। तो जो भी डेमो वगैरह कंटेंट है आप डिलीट करना चाहो तो एडमिन पैनल से डिलीट भी कर सकते हो, ठीक है। और ये सब कैटेगरी वगैरह भी आप एडमिन पैनल से चेंज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर भी हम कोई भी एक पेज ओपन करके देख लेते हैं, टर्बो वी पी एन, इस तरह का पेज हमारे वेबसाइट के अंदर आ चुका है, डोमेन नेम के अंदर आ चुका है, हमारे वेबसाइट पे लाइव हो चुका है, ठीक है। तो आपको एडमिन पे लगा लॉगिन करना है। एडमिन पे लॉगिन करने के लिए आपका डोमेन नेम स्लैश एडमिन आपको टाइप करना है। तो एडमिन पे लगा लॉगिन क्या है ये सब आपको डॉक्यूमेंटेशन में भी दिया गया है, यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंटेशन मिल जाता है, इसको ओपन कर सकते हो। तो गाइस देख सकते हो एडमिन पैनल का यहाँ पे यूजर पासवर्ड दिया गया है, ये हमारे एडमिन पैनल का यूजर पासवर्ड है। चलिए कॉपी करके हम लॉगिन कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने यूजर नेम पासवर्ड डाल दिया, उसके बाद यहाँ पे साइन इन पे हम क्लिक कर देते हैं, हमारा एडमिन पे लॉगिन हो जाएगा गाइज। तो गाइज यहाँ पे हमारा एडमिन पैनल भी ओपन हो चुका है, ठीक है। इसके अंदर जो भी सेटिंग वगैरह आप कर सकते हो, जैसे कि अकाउंट सेटिंग है, तो अकाउंट सेटिंग के अंदर जाकर के सब पासवर्ड आप चेंज कर सकते हो, अपना ईमेल चेंज कर सकते हो, ठीक है, नया पासवर्ड डाल सकते हो, क्लियर कैच कर सकते हैं यहाँ से। यहाँ पे सेटिंग जाकर के जनरल सेटिंग में आपको जाना है और इसका नाम चेंज कर सकते हो, अपना ईमेल आईडी डाल दो, अपना यूजर नेम डाल दो, सब कुछ यहाँ पे सोशल मीडिया का। और ये सब आपका क्रोन जॉब है जो कि आप ऐड कर सकते हो अपने होस्टिंग में, ठीक है। साइट का लोगो यहाँ से चेंज कर सकते हो, favicon, default image, default share image डाल सकते हो, इमेज का क्वालिटी है, रिकैप्चा वगैरह ऐड कर सकते हो, कोड वगैरह ज़रूरत है तो लगा सकते हो, कौन कौन सा सबमिशन कर सकता है, कौन कंट्री, सब कुछ यहाँ पे फंक्शन है जो आप ऐड करना चाहते हो अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन इसके अंदर कर सकते हो, एस ई ओ कर सकते हो। ओपन ए आई का भी सेटिंग दिया है, ए आई भी इसके अंदर है, सी डी एन सेटिंग है, साइट मैप, P W A setting, error handling, translation, ये सारे हैं। यहाँ से ऐड आप लगा सकते हो। तो ये वेबसाइट बनाया तो ऐड लगाना आपको ज़रूरी है क्योंकि यहीं से आप कमाओगे, ठीक है। ये बहुत ऐप डिटेल यहाँ पे ऐड लगा सकते हो, ठीक है। यहाँ पे एडिट पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे H T M L code डाल दो, अगर एडसेंस अप्रूवल है तो एडसेंस का कोड डाल दो, या तो कोई भी कोड आप डाल सकते हो, जो कोई भी कोई भी कंपनी का अप्रूवल लेकर के आप कोड डाल के इससे अर्निंग कर सकते हो, आपका प्रॉफिट होगा, ठीक है, इस वेबसाइट से। तो इस तरह का वेबसाइट आप बना सकते हो, एकदम मस्त वेबसाइट है, ठीक है। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे न्यूज़ वगैरह डालने का मन है तो न्यूज़ यहाँ से आप डाल देना, कैटेगरी न्यूज़ का टॉपिक्स ऐड कर लेना, स्लाइडर यहीं से ऐड कर लेना जो कि आपके होम पेज पे शो करता है, पेज यहीं से ऐड कर सकते हो।
प्लेटफॉर्म यहाँ से देख लेना, कैटेगरी यहाँ से ऐड कर लेना, ठीक है। आप कितना वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वाला वेबसाइट पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड आप हमारे चाहे तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Okay friend, thank you so much and bye.